किया इंडिया के मार्केट में अपने वट्फोलियो में इलेक्र फॉलियुस की लाइन अपको एक सबाइन करने की प्लान कर रहा है और इसका टारगेट भी बना रहा है दो counties तक ये मार्केट में 20% के सेयार लेने के लिए खाज करेंगे इलेक्टरिव हेिकल के मार्केट में और बात करेंज़े कंपणी भी अनॉंस कर चुका है 2,000 करोड की इन्वेस्टमेंट वो कर रहा है research development manufacturing इलेक्टरिव हेिकल के segment में और infrastructure की development में इंडिया के market में वोग करने वाला है उसके साथ किया introduce करने वाला है दो नया local manufactured electrovehicle जो की एक SUV होने वाला है और एक MB भी होने वाला है और ये तो गाड़िया 2025 तक किया के तरफ से इंडिया के market में launch कर दी जाएगी recently किया इंडिया में आठ ने गाड़ियों की खासकर कि electric गाड़ियों के trademark लिया है ये शुरू होता है EV1 से लेकर EV9 तक और EV9 जो के flexic SUV है electric vehicle में किया के तरफ से और EV6 अभी भी इंडिया के market में available है तो 8 new trademark लिया है electric vehicles की segment में किया जो कि इंडिया के market में future में launch करने वाला है recently किया Celtos जैसे SUV को test कर रहा है इंडिया के market में जो की काफी ज़ग launch होने वाला है और हमें लग रहा है ये किया Celtos की electric model है जो की EV3 के नाम से इंडिया के market में launch किया जाएगा हाला कि किया EV3 और EV4 की concept model को reveal कर दिया गया है global market में और कुछ दिन पहले EV5 भी सोके सुआ था चाइना में और इसके कई सारे design language काफी ज़्यादा similar है किया कि flexive EV9 से और किया कि जो EV9 है ये completely flexive level EV electro vehicle है जो कि एक 3 row electro vehicle है और ये बेस्ट है electric global modular platform के ऊपर जिसमें दो बैटरी पैक के option दिये जाता है 76.1 kWh बैटरी पैक और 99.8 kWh बैटरी पैक और इसके साथ 3 options मिल जाते है गाड़ी में जैसे कि rare wheel drive all wheel drive and rare wheel drive long range model पात करें जाए EV6 जो कि अभी इंडिया के मार्केट में available है और ये इसकी sales किया के तरब से हो रहा है हलांकि ये completely CBU unit है CBU के route से इंडिया के market न सेल किया जाता है और इसकी प्राइस सुरू होता है 60.95 लाक से और पॉपेंड मॉटल में 65.95 लाक सक पहुंच जाती है बाब करें जाए इसमें 77.4 kWh के बैटरी पैक दिया जाते है जो इसमें 708 km का range मिल जाता है एक फूल चार्ज में तो यह था पुरा किया कि EV की प्लान इंडिया के मार्केट के लिए आठ ने इलेक्टर वहिकल किया के तरफ से लॉंच होने वाला है और किया 20 परसंट इलेक्टर वहिकल की सेग्में में मार्केट सेयर लेने वाला है 2030 तक जिस प्लानिंग से किया चल रहा है तो आपको कैसा लगा या इंफोर्मसन अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और ऐसे से नए नए वीडियो देखना चाहते हैं और मोबाइल्स को पर तो प्लीज अभी अमरे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए मलते हैं ऐसे झाल